हिमाचल से राज्यसभा सांसद डॉक्टर सिकंदर कुमार हमारे साथ हैं। सर, हाल ही में परिणाम BJP के फेवर में आए हैं, अब क्या लगता है हिमाचल को लेकर, क्योंकि अगले साल लोकसभा चुनाव भी हैं, चार सीटें हैं, BJP को कितना और ज़्यादा उम्मीद बढ़ गई है?
देखिए, जिस तरह से तीन स्टेट्स का जो परिणाम आया है, तरह तरह की बातें हो रही थी और कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन परिणाम अब आपके सामने हैं और इसका श्रेय किसी को जाता है तो माननीय प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के श्रेष्ठ नेतृत्व को और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का। और इससे निसंकोच कार्यकर्ताओं को नेशनल लेवल पर एक बिग बूस्ट मिला है। और हिमाचल तो छोटा सा स्टेट है, वहाँ तो चार लोक लोकसभा की सीटें हैं, हम चारों की चारों सीटें जो है भारतीय जनता पार्टी के Himachal Pradesh के कार्यकर्ता इतने उत्साहित हैं कि चारों की चारों सीटें तो वो जीतेंगे, लेकिन पूरे प्रदेश में इस बार जो माहौल बनने जा रहा है, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि इस बार सचमुच भारतीय जनता पार्टी रिकॉर्ड बनाएगी, जो पिछले रिकॉर्ड थे वो तोड़ देगी।
हिमाचल विधानसभा चुनाव हालांकि BJP हार गई है, लेकिन उसके बाद आपको लगता है कि क्या कार्यकर्ताओं में उसी तरह का जोश जगा है? क्योंकि जिस तरह से विधानसभा चुनाव हारी तो कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं में जरूर मायूसी छाई थी।
देखिए, अलग अलग चुनाव के, चाहे कारपोरेशन का चुनाव हो, पंचायत का चुनाव हो, चाहे विधानसभा का चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, उसमें अलग अलग की स्ट्रेटजी रहती है और अलग अलग मुद्दे रहते हैं। उसमें के मुद्दे कुछ अलग थे, इसमें स्थितियां अलग हैं। और ये जो स्थितियां हैं, मैं आपको पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूं, अपने अनुभव के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी बड़ी मेजॉरिटी के साथ चारों सीटें लोकसभा की जीतेंगी। और जब पिछली बार जीती थी तो मैं आपको बता दूं, 68 में से हम 61 सीटें जो अब विधानसभा की सीटों पे जीत हुई थी, और इसमें इससे भी ज़्यादा होंगी।
हिमाचल में सरकार बने हुए काफ़ी समय हो गया है, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर बहुत से मतभेद हैं। हाँ, हिमाचल कांग्रेस में मतभेद है, इसलिए मंत्रिमंडल विस्तार नहीं हो रहा है। क्या आपको लगता है कि मंत्रिमंडल विस्तार ना होना हिमाचल के लिए नुकसान है?
बहुत नुकसान है, क्योंकि आपस में गुटबाजी बड़ी है, कांग्रेस पार्टी का अंदरूनी मामला है, लेकिन इस गुटबाजी की वजह से प्रदेश को हानि हो रही है।
कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी नाराज हैं क्योंकि मंत्रिमंडल विस्तार नहीं हो रहा है, क्योंकि हर कोई चाहता है कि जो उनके करीबी हैं उनको जगह मिले।
जब प्रदेश अध्यक्ष रूलिंग पार्टी की नाराज हो तो आम कार्यकर्ता कैसे खुश हो सकता है सरकार से?
तो हिमाचल से राज्यसभा सांसद डॉक्टर सिकंदर कुमार ने खास बातचीत की। उन्होंने कहा कि हिमाचल के जो लोकसभा चुनाव है उसमें इस तीन राज्यों की विधानसभा जीत का अच्छा खासा प्रभाव देखने को मिलेगा। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ दिल्ली से सूर्या समाचार के लिए विनय सिंह।